हेलो एवरीवन, आज मैं बनाऊंगी पुराने स्टाइल में amchur powder. तो उसके लिए हमें चाहिए कच्चे आम। हम इनको अच्छे से धोकर छिलका उतार कर पीसेस में काट लेंगे। अब मैं suyi dhaaga से इन्हें पिरो दूंगी। उसके लिए मैंने सुई में धागा डालकर नॉट लगा दी है। एक एक करके इसे पिरोएंगे और इसका हार बना देंगे कुछ इस तरह से। अब मैं इन्हें धूप में सुखाऊंगी। आप suyi dhaaga के बिना भी इसे सुखा सकते हो, पर इस वीडियो में मैंने अपने नानी दादी के टाइम का amchur powder बनाने का तरीका यूज़ किया है। इन्हें सूखने में दो से तीन दिन लगते हैं, तो आप इन्हें अच्छे से सुखा लीजिए। तो आप देख सकते हो कि ये अच्छे से सूख गए हैं। अब मैं धागे को कट करके इन्हें निकाल लूँगी कुछ इस तरह से। फिर हम इन्हें कूट लेंगे और ग्राइंडर मिक्सर जार में डालकर पीस लेंगे। तो हमारा बिल्कुल प्योर और बिना milaavat के amchur powder बनकर तैयार हो चुका है। आप इसे किसी भी डिब्बे में डालकर इस्तेमाल कर सकते हो। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा।